हेलो फ्रेंड्स, आज मैं इस वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ कुछ ऐसे पौधे जिनकी cutting आप नवंबर और December के महीने में ईज़िली लगा सकते हो। और November के महीने में इन सभी plants ki cutting काफ़ी अच्छे से होती है, फास्ट ग्रोथ होता है इस महीने में इस प्लांट का, क्योंकि ना तो बहुत ज़्यादा अभी ठंडी है और ना तो बहुत ज़्यादा अभी गर्मी है। तो इस तरह का जो मौसम होता है प्लांट के ग्रोथ के लिए काफ़ी अच्छा होता है। चलिए वीडियो के स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि इस वीडियो में मैंने कौन-कौन सी cutting लगाई है जो आराम आराम से चलने वाली और फास्ट ग्रोथ करने वाली है। दोस्तों, फाइलोडेंड्रॉन की कोई भी वैरायटी ले लीजिए, वो ईज़िली इस महीने में cutting के थ्रू लग जाएगी, या फिर मनी प्लांट की कोई भी वैरायटी ले लीजिए तो वो भी इस मंथ में ईज़िली लग जाने वाली है cutting के थ्रू। तो ये भी मैंने cutting से लगाए हैं। तो फ्रेंड्स, ये जो प्लांट है ये है ऑक्जेलियस का प्लांट, जिसके छोटे-छोटे फ्लावर आते हैं और इस प्लांट को बटरफ्लाई लीफ प्लांट भी कहते हैं क्योंकि इसकी पत्तियों का शेप जो होता है बटरफ्लाई के पंखों के जैसा होता है। तो November के महीने में जो नया पौधा आप cutting के थ्रू लगा सकते हो, डिवीज़न मेथड के थ्रू आप अलग कर सकते हो, उसमें ऑक्जेलियस का प्लांट भी है। तो इसके छोटे-छोटे लहसुन के आकार के जो होते हैं बल्ब होते हैं, तो cutting के थ्रू तो नहीं, इसके बल्ब को आप अलग कर सकते हो और इस November के महीने में बहुत ही अच्छे से फैलते हैं ये पौधे। तो एक नया पौधा अगर आपको ऑक्जेलियस का चाहिए तो इसको आप इस महीने में लगा सकते हो। थोड़ा वाटरिंग कम करना, फर्स्ट टाइम आप कर सकते हैं वाटरिंग, फिर ये पानी का ध्यान रखना। तो एक खूबसूरत सा एक नया पौधा आपका रेडी हो जाता है। नेक्स्ट जो पौधा है वो है पुलका डॉट का पौधा, जिसको आप cutting के थ्रू ईजिली लगा सकते हो। तो मैं भी आज इसको लगा रही हूँ cutting के थ्रू, और कोई नया पॉट नहीं लूँगी क्योंकि मुझे थोड़ा सा इसको बुशी बनाना है। तो इसके पत्तों को काट करके ऊपर के कुछ लीफ को रिमूव कर दूँगी और सेम प्लांटर में मैं इसको लगा दूँगी। तो ये देखने में बुशी भी हो जाएगा और कुछ दिनों के बाद इसके जहाँ से इसको मैंने cutting की है उसमें से भी नई शूट्स निकलने लगेंगे और पत्ते भी निकलने लगेंगे और इस तरह से ये घना हो जाएगा और दिखने में काफ़ी खूबसूरत लगेगा। और ये दूसरा पुलका डॉट का प्लांट है, इस तरह से ये लंबा हो रहा था इसलिए मैंने इसको cutting से भी लगाया। और ये है एंजॉय पोथोज का प्लांट। पूरे साल ये पौधा जो है सुस्त रहता है क्योंकि इसको गर्माहट कम पसंद है। तो November के महीने में अगर आप cutting के थ्रू कोई प्लांट लगाना चाहते हो तो एंजॉय पोथो का प्लांट बेस्ट है। ये प्लांट की cutting मैंने इस हैंगिंग पॉट में लगाई है। ऑलरेडी मेरे पास ये वाला प्लांट है, इसमें से ही cutting ली थी। सफाई के दौरान क्या हुआ था कि इसका एक ब्रांच टूट गया था तो मैंने उसको फेंका नहीं, तो हैंगिंग पॉट में लगा लिया है। इस तरह से आप नए पौधे एंजॉय पौधों के आप तैयार कर सकते हो। और ये बेस्ट मंथ है नवंबर का महीना इस पौधे को तैयार करने का, क्योंकि इस पौधे को थोड़ी ठंडक ठंडक पसंद है। तो आप आगे के दिनों में ये काफ़ी अच्छे से फैलेगा तो आप नया पौधा आप तैयार कर सकते हो। मैंने काफ़ी पौधे इसके तैयार कर रखे हैं, सभी cutting के थ्रू ही किया है, जो कि मुझे देखने में काफ़ी अच्छा लगता है। ये एक तरह का मनी प्लांट का वेराइटी है। थोड़ा ग्रोथ जो होती है इस प्लांट की स्लो होती है, क्योंकि पूरे साल तो हीट ही रहता है ना, तो ठंडी के मौसम इसके लिए बेस्ट है। तो ये ये लकी बम्बू का पौधा है। अगर आप इसको cutting के थ्रू लगाना चाहते हो तो नवंबर का महीना सबसे सही महीना होता है इस प्लांट को ग्रो करने का। ईज़िली ये प्लांट cutting के थ्रू ग्रो हो जाता है, काफ़ी लंबा होता जा रहा है। तो आज मैं इसको भी cutting कर लूँगी और इसको लगा लूँगी। तो इसको cutting लगाने में कहीं आपको नॉड एरिए को ढूँढने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जहाँ देखो नॉड ही नॉड एरिया है इसका, तो कहीं से भी आप इसको कट कर लो, नॉड एरिया ही है इसके। और ऊपर के एक लीफ आप हटा दें और इसको सेम पॉट में लगा लें या फिर नया गमला हो आपके पास तो उसमें लगा लें। मैं थोड़ा इस प्लांटर को बुशी दिखाना चाहती हूँ तो सेम पॉट में लगा लूँगी, अलग इसकी मैं रुपाई नहीं करूँगी। तो ये देखिए इसके नॉड एरिया दिख रहे हैं, बहुत सारे नॉड एरिया होते हैं। तो सेम प्लांटर में मैं इसको बस एक स्टिक के हेल्प से एक छोटा सा होल करना है और इसको बस मिट्टी में दबा देना है। और किसी भी तरह की मिट्टी में ये cutting आसानी से चल पड़ती है। और इस तरह से हमारा नया पौधा भी तैयार हो जाएगा और प्लांट घना और बुशी भी दिखेगा। और जहाँ से cutting किया है वहाँ से नए ब्रांचेस भी निकलेंगे और नए लीव्स भी निकलने लगेंगे। तो ये काफ़ी खूबसूरत आगे दिखने वाला है ये पौधा। तो नवंबर के महीने में आप भी लकी बम्बू का प्लांट लगा सकते हो। दोस्तों नेक्स्ट जो पौधा है वो है बास्केट प्लांट का पौधा, जिसके इस तरह से पप्स निकलते हैं और छोटे-छोटे रूट्स इस तरह से उसके पप्स के साइड से निकलते रहते हैं। तो यहाँ से बस इसको कट कर लेना है और नए गमले में इसको लगा देना है या सेम पॉट में भी आप लगा सकते हो। और इसकी cutting भी मैंने पहले आप लोगों को दिखाई है लगा के, तो इस तरह से एक नया प्लांटर भी रेडी कर सकते हैं, इसके cutting को ईज़िली लगा सकते हैं इस महीने में। नेक्स्ट जो पौधा है एग्लोनिमा का पौधा है और इसके बहुत सारे ब्रांचेज अगर आपके हो गए हैं प्लांटर में तो आप इसको इजीली इधर से निकाल करके या फिर इसको cutting के थ्रू भी आप लगा सकते हो इस महीने में। वही है कि cutting लगाने के बाद इसको अच्छी सनलाइट प्रोवाइड करना, बिल्कुल शैडो एरिया में मत रखना, एक दिन शैडो में रखने के बाद इसको अच्छी वाली सनलाइट प्रोवाइड करना है इस प्लांट को। और उस पॉट से निकाल करके मैंने यहाँ पर एक छोटा सा प्लांट लगा दिया है, तो बाद में इसको देखूंगी। और उसके बगल में डेफनफेकिया का प्लांट है, तो एक ही पॉट में मैंने दो प्लांट लगाया हुआ है, एक तो ये एग्लोनिमा का है और डेफनफेकिया का प्लांट है। तो आप दो पौधे तैयार कर सकते हो। एक छोटा पप्स निकला था इसका बेबी प्लांट, तो मैंने, मेरे पास कोई प्लांटर नहीं था इसलिए बस इसी प्लांट में मैंने उंगली से दबा करके इसको लगा दिया है। तो नवंबर के महीने में इस दोनों प्लांट को भी आप लगा सकते हो।
अगला जो पौधा है सिंगोनियम का पौधा है। कोई भी सिंगोनियम की वैरायटी है November के महीने में बहुत ही अच्छे से लग जाती है cutting के थ्रू। और सिंगोनियम के ऊपर मैंने अलग वीडियो बनाया है कि इसकी देखभाल कैसे करनी है और cutting कैसे लगानी है। तो सबसे आराम से cutting से चलने वाला पौधा होता है सिंगोनियम। तो बहुत सारे आप प्लांट रेडी कर सकते हो इस मंथ में सिंगोनियम की cutting लगा करके, या फिर इसको रूट से भी आप अलग कर सकते हो और काफ़ी खूबसूरत दिखता है। सिंगोनियम के हर वेराइटी अच्छी लगती है देखने में। अब जो पौधा दिखा रही हूँ वो है कैलेडियम का पौधा, जिसके रूट से इस तरह से निकलते रहते हैं और साइड से छोटे-छोटे इसके जो बल्ब होते हैं फैलते हैं, तो उसमें से बेबी plants भी इस तरह से छोटे-छोटे निकल सक निकलते रहते हैं। तो आपका मन करे तो इसको डिवीज़न करके आप पे दूसरा नया पौधा तैयार कर सकते हो, नए पॉट में लगा सकते हो या सेम गमले में भी लगा सकते हो। काफ़ी खूबसूरत कलरफुल पत्तियों वाला प्लांट है, तो इस महीने में काफ़ी अच्छे से ग्रोथ होती है। बहुत ज़्यादा ठंडी पड़ जाने पे ये पौधा थोड़ा सुस्त हो जाता है, लेकिन अपने आप ये फिर ग्रो कर जाता है ये पौधा, तो टेंशन लेने की कोई बात नहीं है। लेकिन इस, इस November के महीने में आप इसको डिवीज़न के थ्रू ईजिली अलग कर सकते हो। एक छोटा और एक कैलेडियम का पौधा मैं दिखा रही हूँ आपको, जिसको मैंने डिवीज़न के थ्रू इसके बल्ब को अलग किया। अभी जस्ट मैंने किया ही है तुरंत रिसेंट ही। तो ये भी एक कैलेडियम की वैरायटी है, तो इसको मैं कहीं से बल्ब लेकर के आई थी और इसको ग्रो किया है। काफ़ी ईजिली ये ग्रो हो गया है और इस तरह से एक लीफ भी इसने निकाला हुआ है। ये फूलों वाला पौधा है कॉक्सकॉम का प्लांट, तो इसको भी आप इजीली इस महीने में अलग कर सकते हो। तो मैंने इसको अलग किया है, इसके बहुत सारे प्लांट निकल आए थे एक ही पॉट में, तो आराम आराम से इसको मैंने अलग कर लिया है और आगे जाके ये फ्लावर भी देगा ये पौधा। तो कॉक्सकॉम के पौधे को भी November के महीने में आप ट्राई कर सकते हो। और ये है वैंडरिंग जू का प्लांट, जिसको कि मैंने सेम एंजॉय पोथो को जो हैंगिंग बास्केट में लगाया है, तो सेम बास्केट में इसको भी लगा लिया है। तो मिक्स मैच का कलर रहेगा जब ये अच्छे से ग्रोथ हो जाएगा। ये है बेबी रबर प्लांट, तो ये पौधा भी ग्रो कर जाता है cutting के थ्रू, तो इसको तो मैंने cutting के थ्रू ही ग्रो किया था, तो आप भी इसको cutting के थ्रू आप ग्रो कर सकते हो November के महीने में। अभी जो पौधा दिखा रही हूँ ये फाइलोडेंड्रॉन की वैरायटी है, तो इसको भी cutting के थ्रू ईजिली इस सीज़न में लगा सकते हैं। और इसके नॉड एरिया से बहुत सारे रूट्स निकलते हैं, लंबे लंबे रूट्स निकलते हैं। ईजिली ये प्लांट cutting के थ्रू लग जाता है। तो ये भी बहुत ही अच्छा ऑप्शन है कि इस प्लांट को आप ग्रो कर सकते हो, या तो पानी में आप ग्रो करो इस तरह से, या फिर सॉइल में आप cutting के थ्रू इसको लगा सकते हो। तो नेक्स्ट जो पौधा है वो भी फाइलोडेंड्रॉन की वैरायटी है, तो फाइलोडेंड्रॉन का कोई भी पौधा आप cutting से लगा सकते हो।
ये ट्राई कलर फाइलोडेंड्रॉन ब्राज़ील का प्लांट है तो इसको भी आप cutting के थ्रू ईज़िली लगा सकते हो, मिट्टी में भी लगा सकते हैं, आप इसको वाटर में भी ग्रो कर सकते हो। मुझे ये पौधा जो है पर्सनली बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगता है। ग्रोथ इसकी थोड़ी स्लो हो जाती है गर्मी के दिनों में, इसलिए मैं बोल रही हूँ कि ये बहुत ही अच्छा मौसम है इस प्लांट को cutting के थ्रू लगाना, क्योंकि ये जो प्लांट है ये भी गर्मी बर्दाश्त नहीं कर पाता है। हाँ, इसे अच्छी वाली ब्राइट लाइट तो चाहिए ही चाहिए, लेकिन बहुत ज़्यादा झुलसती धूप नहीं चाहिए। तो देखिए कितनी अच्छे से और खूबसूरती के साथ इसने रूट डेवलप किया है पानी में, तो सॉइल में भी यह बहुत ही ईजिली लग जाता है। तो सॉइल में भी एक छोटा सा पौधा मैंने ऑलरेडी लगाया हुआ है, काफ़ी खूबसूरत लगता है। और ये जो सॉइल में लगाया है काफ़ी दिनों से छोटे से पॉट में चल रहा है ये पौधा। नेक्स्ट जो पौधा है ये है बोट लिली का प्लांट। इसको भी आप cutting के थ्रू, डिवीज़न के थ्रू आप ईज़िली लगा सकते हो और ये हर सिचुएशन में आपको आपके गार्डन में बना रहता है ये पौधा। एक बार लग जाए ये पौधा तो फिर ये आपके गार्डन से जाता नहीं है। नेक्स्ट जो पौधा है ये थोड़ा क्लाइंबर टाइप का प्लांट है, ये है टर्टल वाइन का प्लांट। तो इसके बहुत सारे प्लांट मैंने छोटे-छोटे पॉट्स में लगाए हुए हैं क्योंकि बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगता है। जब इसकी बेल लटकती है तो काफ़ी खूबसूरत लगती है। बहुत कम पानी में चल जाता है। मिट्टी बहुत सूख गई थी तो मैंने पानी डाल दिया और cutting के थ्रू तो ज़बरदस्त चलता है ये पौधा। बस इस प्लांट की cutting रख देनी होती है और आपका एक पौधा समझो तैयार हो गया। और इसका ये मदर प्लांट है, हाँ ये जो पीछे से सूखता जाता है तो आपको इसकी छटाई करनी पड़ेगी जब ये इस तरह से सूखने लगेगा नीचे से तो। और जो भी आपको cutting मिले उसको नेक्स्ट पॉट में लगा सकते हो। और ये है पीलिया डिप्रेशिया का प्लांट, तो इसको भी आप cutting के थ्रू ईजिली लगा सकते हो। और शॉर्ट वीडियो में मैंने इसकी भी cutting लगा के आप लोगों को दिखाई है। काफ़ी खूबसूरत और घना बुशी बन जाता है ये पौधा। हैंगिंग प्लांटर के लिए बेस्ट है। तो नवंबर के महीने में इन दोनों प्लांट को लगाना भूलना मत। बस cutting ले लेनी है आपको टर्टल वाइन की और सूखी मिट्टी पे इस तरह से रख देना है और रखने के बाद इसको ऊपर से मिट्टी से दबा देना है और आपका एक नया पौधा तैयार हो जाएगा। कुछ दिन सेमी शेडो एरिया में रखिए, फिर उसको कुछ दिनों के बाद आप धूप में रख सकते हो। धूप और छांव दोनों में चल जाता है ये पौधा, काफ़ी खूबसूरत है। तो cutting के थ्रू आप इसको ग्रो कर सकते हो नवंबर के महीने में। तो आज तो मैं फिर से एक नए पौधा तैयार कर ली हूँ, तो आप कब कर रहे हो तो मुझे ज़रूर बताना, कमेंट के थ्रू रिप्लाई करना। और नेक्स्ट जो पौधा है बहुत ही तेज़ी से फैलने वाला है, ये है स्पाइडर प्लांट के पप्स, जिसको कि आप अलग कर कर के लगा सकते हो। स्पाइडर plants जो होते हैं पप्स के थ्रू बहुत ही ईजिली लग जाते हैं, काफ़ी खूबसूरत लगता है ये पौधा जो पार्सल सनलाइट में काफ़ी ईजिली चल जाता है। जब पानी में रूट्स फैल जाए तो इस तरह से आप उसको सॉइल में शिफ्ट कर दीजिए तो नया पौधा आपका रेडी हो जाएगा। पानी में भी अच्छे से चलता है और ये सॉइल में भी काफ़ी खूबसूरती के साथ फैलता है।
नेक्स्ट जो पौधा दिखाने वाली हूँ वो है सीडम ग्रास का प्लांट। छोटे से छोटे पॉट में cutting के थ्रू ईजिली चल जाता है और इस प्लांट की भी मैंने बहुत सारी cutting रेडी कर रखी है। ये प्लांट एक्चुअली बड़े हो जाने पे टूट टूट के खुद से गिरने लग जाता है, तो उसको मैं फेंकती नहीं हूँ और दूसरा प्लांट मैं रेडी कर लेती हूँ। तो गर्मियों में थोड़ी कम फैलता है ये प्लांट, इसकी ग्रोथ स्लो हो जाती है, तो November के महीने से इस प्लांट की ग्रोथ होने लगती है। तो देखिए एक पॉट और मैंने रेडी कर रखा है इसको cutting के थ्रू लगा करके, और ठंडियों में इसकी ग्रोथ काफ़ी अच्छी होती है, इसलिए इस प्लांट को भी, सीडम ग्रास के प्लांट को भी आप cutting के थ्रू ईजिली ग्रो कर सकते हो। एक तरह के सकुलेंट वेराइटी का प्लांट है, इसलिए इस प्लांट को भी ठंडक बहुत ज़्यादा पसंद है। कम पानी देंगे और अच्छी ब्राइट लाइट में रखेंगे तो काफ़ी अच्छे से फैलता है और cutting के थ्रू ईजिली लग जाता है। नेक्स्ट जो पौधा दिखाने वाली हूँ वो है एक्जोरा का प्लांट। एक्जोरा ड्राफ वैरायटी का प्लांट है जो कि ईजिली इस महीने में आप cutting के थ्रू लगा सकते हो और मेरा वाले ने अभी तुरंत फ्लावरिंग भी स्टार्ट की है। बस इसको यहाँ से कट ले कर लेना है नॉट एरिया से और इसको सेम पॉट में लगा सकते हैं, तो ये इस तरह से घना हो जाएगा ये प्लांट और पूरा गमला इस तरह से हरे हरे पत्तियों से भर जाएगा। और मेरे वाले ने थोड़ी सी लेट फ्लावरिंग की है, मालूम नहीं क्यों, लेकिन की तो है सही। तो इस प्लांट को भी November के महीने में आप cutting के थ्रू लगा सकते हो और cutting ना मिले तो आप नया पौधा भी नर्सरी से ला सकते हो। दूसरा जो पौधा है वो जो cutting से आप तैयार कर सकते हो November के महीने में, वो है बेबी सनरोज़ का पौधा, जिसको आप हैंगिंग में लगा सकते हो या छोटे गमले में लगा सकते हो। बहुत ही खूबसूरत सा फूल देता है और उसकी पत्तियाँ जब नीचे से गलने लगे तो आप उसको तोड़ के हटा सकते हो। और एक टाइम ऐसा आता है कि ये पौधा जो होता है वो डेड होने लगता है, तो मरने से पहले इसकी cutting आप लगा सकते हो जब लगे आपको कि आपका पौधा ख़राब हो रहा है। तो काफ़ी खूबसूरत लगते हैं इसके फूल। बस इसकी cutting को इस तरह से कट कर लेना है और एक दो दिन उसको हल्की धूप में सुखा लेना है, उसको रख दीजिए तो वो खुद सूख जाएगा और सेम पॉट में लगा लीजिए या फिर आप इसको नए गमले में लगा सकते हो, तो एक नया पौधा तैयार हो जाता है बेबी सन रोज का। और नेक्स्ट जब प्लांट मैं दिखा रही हूँ वो है मेरा मनी प्लांट का पौधा। मनी प्लांट तो सबके घर में होता है। इस महीने में आप पे cutting के थ्रू नया पौधा आप रेडी कर सकते हो और इस महीने में बहुत ही अच्छे से फैलता है ये प्लांट। मनी प्लांट की कोई भी वैरायटी आप लगा सकते हो काफ़ी खूबसूरती के साथ और बहुत ही फास्ट ग्रोथ होती है November के महीने में। इसकी जो अलग वेरीगेटेड वैरायटी होती है उसकी cutting चलने में थोड़ा सा टाइम लगता है, तो आप इस महीने में इसकी cutting भी लगा सकते हो। और ये मैंने मिक्स cutting लगाई थी एक सेम पॉट में और ये भी काफ़ी अच्छे से चल रहा है। तो आप मनी प्लांट की कोई भी वेरीगेटेड वैरायटी हो या फिर प्लेन जो मनी प्लांट सिंपल वाला होता है उसको भी आप cutting के थ्रू लगा सकते हो। और ये जो है धन कुबेर का पौधा है, जेड प्लांट भी आप इसे कह सकते हैं, बड़े पत्तियों वाला है, तो इसको भी cutting के थ्रू ईजिली लगा सकते हो। मैंने भी दो पौधे तैयार कर रखे हैं इसको cutting के थ्रू लगा के। ये देखिए ये दूसरा है जिसको मैंने की लगाया हुआ है।
एक बुद्धा के पॉट में तो इसको धूप की ज़रूरत होती है तो इस वाले पौधे को मैं थोड़ा कम धूप दे पा रही हूँ, जगह की प्रॉब्लम की वजह से। अच्छी धूप मिले तो इसकी पत्तियों का रंग इस तरह से हरा भरा हो जाता है। अगला जो पौधा है ये भी ट्रेडेस्केंटिया फिर बोट लिली के वैरायटी का प्लांट है, पर्पल ट्रेडेस्केंटिया बोल सकते हैं इसको। तो इसको भी मैंने एक छोटे से कप में cutting के थ्रू लगाया है। तो इस प्लांट को भी नवंबर के महीने में लगा ले तो काफ़ी अच्छे से फास्ट ग्रोथ करता है। ये पौधा काफ़ी खूबसूरत लगता है हैंगिंग बास्केट में ये। तो इस तरह से आप लगा सकते हो पर्पल ट्रेडेस्केंटिया की वैरायटी को। बहुत से ऐसे पौधे होते हैं जो नवंबर के महीने में काफ़ी अच्छे से चलते हैं। इसका भी एक रीज़न है क्योंकि ये ट्रांजिशन का सीज़न चल रहा है। जब एक मौसम से दूसरे मौसम में एंट्री होती है तब उस समय पौधों की जो ग्रोथ होती है काफ़ी अच्छे से हो जाती है। गर्मी से ठंडी में जब ट्रांजिशन होता है तब भी प्लांट की ग्रोथ अच्छी होती है और जब बहुत ज़्यादा ठंडी से गर्मी में बदलाव होता है तब भी प्लांट की जो होती है ग्रोथ अच्छी हो जाती है। तो ट्रांजिशन वाले मौसम में आप किसी भी प्लांट की cutting लगाएं तो काफ़ी अच्छे से और फास्ट ग्रोथ करती है। और आजकल मेरे हिबिस्कस के प्लांट में काफ़ी अच्छे से फ्लावरिंग हो रही है। ये तो इंडोर plants की वीडियो मैंने आप लोगों के साथ शेयर की और फ्लावरिंग प्लांट की वीडियो मैं अलग शेयर करूँगी। Thanks for watching और मिलती हूँ आप लोगों के साथ नए वीडियो में। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कमेंट करना ना भूलें। मोटिवेशन के लिए लाइक कमेंट ज़रूर करें और नए फ्रेंड्स है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।